अगर आप कोई फूड का बिजनेस शुरू करने वाले हैं जैसे कि होटल, रेस्टोरेंट, धाबा या कोई फूड स्टॉल तो आपको FSSAI यानि Food Safety and Standards Authority of India से लाइसंस लेना पड़ेगा ये लाइसंस निर्धारित करता है कि आप जो भी खाने पीने की चीज़े बेच रहे हैं ये मानगों पर घरी उतरती है ये लाइसंस लेने के लिए आपको कहीं चक्कर काटनी की ज़रूरत नहीं है और नहीं खूब सारे पैसे खर्च करने पड़ेंगे बलकि आप अपने मुबाइल फोन से ऑनलाइन भी FSSAI लाइसंस के लिए अपलाई कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको FSSAI लाइसंस लेने का पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते हैं Food Safety and Standards Authority of India का लाइसंस लेने के लिए आपको इस वेबसाइट पराना होगा इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा राइट साइड में आपको एक उप्शन दिया गया है साइन अप का इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक अकाउंट क्रियेट कर लेना है जिसके लिए आप यहाँ पर अपना नेम डालेंगे यहाँ पर कंपनी का या शॉप का नाम डालेंगे यहाँ पर पिन कोड, इमेल आईडी, मुबाइल नंबर इसके बाद यहाँ पर एड्रस और यहाँ पर चूस कर लेंगे अपना स्टेट, यहाँ पर डिस्टिक चूस कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर आपको एक यूजर आईडी डाल देनी है जो भी आप रफना चाहते हैं इसके बाद यहाँ पर आपको एक password choose कर लेना है और यहाँ पर password दो बारा से type करना है इसके बाद terms को accept करेंगे और यहाँ पर यह capture फिल करेंगे जैसा लिखा हुआ है इसके बाद register पर click करेंगे आपका account successfully create हो जाएगा आप वापस से home पर आएंगे आपके पास एक email आजाएग इसमें आपको आपकी user ID मिल जाएगी आप इसको copy कर लीजी इसके बाद आपको login करना होगा तो यहाँ पर आप डालेंगे username यहाँ पर आप डालेंगे password जो भी आपने set किया हुआ था और sign in पर click करेंगे अब यह है आपका dashboard यहीं से आप एक नए license के लिए apply करेंगे यहीं स आप duplicate license को surrender करेंगे यह फिर आप अपने license को transfer भी करा सकते हैं तो एक नए license बनवाने के लिए आपको यहाँ apply for license registration पर click करना होगा इसके बाद यहाँ पर accept करेंगे अब यहाँ पर आपको state choose कर लेना है जिस state में भी आपको अपना food business शुरू करना है यह आपने शुरू किया ह हुआ है अगर आपका business एक से ज्यादा states में है same name से तो आप यहाँ yes करेंगे और अगर आपका business किसी और state में नहीं है same name के साथ तो आप no करेंगे आपके सामने categories आ जाएंगी आपको choose करना होगा कि आपका business किस category में आता है जैसे कि manufacturer, importer, midday meal, exporting, FBO, railways, e-commerce, etc. तो यहाँ प आपको wholesaler, retailer, distributor, supplier, caterer, hotel, restaurant, धाबा, marketer यह सब आपको मिल जाएंगे जैसे कि अगर आप खाने की फेरी लगाते हैं तो आप hawker choose करेंगे अगर आपका कोई restaurant है तो आप restaurant choose करेंगे अगर hotel है तो hotel choose करेंगे और अगर आपका कोई धाबा है यह banquet hall है जिसमें food catering भी arrange की जाती है यह फिर home based canteen है यह फिर permanent temporary stall है food stall है तो आप यहाँ पर यह वाला option choose करेंगे तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर कोई भी एक option choose करेंगे मानली जी के मेरा एक restaurant है तो restaurant में आपको यहाँ पर कुछ options दिये गए हैं जैसे कि अगर आपके restaurant का turnover है बारा लाक रुपे तक तो आप पहला option choose करेंगे और अगर 20 करोड तक है तो आप दूसरा option choose करेंगे और अगर आपके restaurant का turnover है 20 करोड रुपे से ज्यादा तो आप यहाँ पर third option choose करेंगे इसके बाद नीचे यहाँ proceed पर click करेंगे kind of business food business operator restaurant और lessons category है registration तो आप यहाँ click करेंगे apply करने के लिए अब यहाँ पर आपको अपना name डाल देना है या अपनी shop या business का नाम डाल देना है जैसे कि हाँपर मैं डाल देता हूँ इशान food center designation आप choose कर लेंगे individual है partner है proprietor है तो चलिए हम individual choose करेंगे इसके बाद नीचे kind of business इसमें restaurant हमने choose किया हुआ है आपको यहाँ पर कोई और choose नहीं करना है नीचे आपको यहाँ पर अपने business का address डालना होगा state यहाँ पर आगया जो आपने choose किया हुआ था और यहाँ पर आपको address डाल देना है अगर आपका address और business का address दोनों सेम है तो आप यहाँ yes कर देंगे उपर का address नीचे यहाँ पर paste हो जाएगा लेकिन अगर आपका address अलग है तो आ आप नाम डालेंगे जिससे contact किया जाएगा. Food license आपको कितने सालों के लिए चाहिए आप यहाँ से choose कर लेंगे. Maximum आप 5 years के लिए यह license ले सकते हैं. चलि हम choose कर लेते हैं 1 year. जितने भी time के लिए आप भी license लेंगे उसके बाद आपको renewal कराना होगा. इसके बाद निचे यहाँ पर आप चूज कर लेंगे food category. के आपका जो business है, restaurant है, वो किस food category में आता है. यहाँ पर आपको काफी सारी categories मिल जाएंगी. Save and add पर click करेंगे तो आप यहाँ और भी add कर सकते हैं. यहाँ पर आप second choose कर लिजिए. तो यहाँ पर आप जितने चाहे चूज कर सकते हैं. मैंने add कर दिया है bakery products, save and add. इसके बाद आपको personal identification details के लिए एक ID अपलोड करनी होगी. तो यहाँ से आप चूज कर लेंगे आधार card, pen card, passport, ration card, कोई भी एक document आप दे सकते हैं. जिसे कि यहाँ पर मैं choose कर लेता हूँ आधार card, तो अब आपको आधार card का front page यहाँ पर upload करना हैं, जिसमें आप JPG, JPEG, BMP, PNG और GIF upload कर सकते हैं, जिसका maximum file size 3MB हो सकता है. इसके बाद यहाँ पर आपको एक declaration form upload करना होगा, तो यहाँ पर आप Hindi या English किसी भी language में download कर लीजिए, यह form आपको download करके print कर लेना है, इसके बाद यहाँ पर आपको date डालनी है, यहाँ पर place डालनी है, और यहाँ पर अपने signature कर देने हैं, और निचे यहाँ पर आपको अ save and add पर click करेंगे, declaration form upload करना mandatory है, इसके लावा अगर आप चाहें, तो मुंशी पाल्टी या पंचायत का NOC भी upload कर सकते हैं, निचे यहाँ पर आपको चूज कर लेना है, आपका business कभी start हुआ था, अगर business है तो आप यहाँ पर start की date डाल देंगे, और अगर कोई seasonal business है, जो सिर प्राइवेट है, यह कोई और source है, जिसे कि हम चूज कर लेते हैं, प्राइवेट, क्या कोई electric power यूज की जाती है, food items को manufacture करने में, अगर हाँ तो आप yes करेंगे, और यहाँ पर आपको load डालना होगा, कि electricity का कितना load आता है, और अगर electricity यूज नहीं की जाती है, food items को manufacture करने म तो आप no choose करेंगे, और save and next पर click करेंगे, अब आपको यहाँ पर form A प्रिंट करना होगा, जो के आपने अभी fill किया है, इसी का नाम है form A, यह आप यहाँ से print पर click करके download करेंगे, अभी यहाँ पर pop up blocked है, तो इसको हम allow कर देंगे, और फिर से यहाँ पर print form A पर click करेंगे, तो आपका यह form A आपके सामने आजाएगा, यह है form A, यह आपको print करना होगा, प्रिंट करने के लिए आप यहाँ प्रिंट आइकन पर click करेंगे, और आपके पास जो भी printer है, उससे आप print कर सकते हैं, यह आप अपने आसपास की किसे shop पर जाकर करके print कराएंगे, प्रिंट क पर click करेंगे, यह upload हो जाएगा, आप यहाँ view पर click करके देख सकते हैं, और delete पर click करके आप इसको delete करके फिर से भी upload कर सकते हैं, इसके बाद आपको यहाँ submit पर click करना होगा, अब यहाँ पर आपको payment करना होगा, जिसके तीन option दिये गए हैं, अगर आप cash option चूज करेंगे, इसके बाद यहाँ pay now पर click करेंगे, payment करने के आपको काफी सारे options मिल जाएंगे, जिसके आप card से, UPI या QR code से और internet banking से भी आप pay कर सकते हैं, चली हम card से pay करेंगे, card पर click करेंगे, यहाँ पर आपको card number डालना है, expiry month और year डालना है, यहाँ पर card holder का name डालेंगे, और यहाँ CV भी डालेंगे, remember card है, इसको आप uncheck करेंगे और pay पर click करेंगे, आपके सामने OTP page आजाएगा, यहाँ पर आप OTP डालेंगे, जो bank की तरफ से आता है, और submit कर देंगे, तो आपका payment successful हो जाएगा, और यहाँ पर यह आपको redirect कर देगा, आपके dashboard में, आपके mobile number और email पर application ID send कर जाती है, आप यहाँ print पर click करके इस slip को भी download कर लेंगे, कि आपने payment कर दिया है, आप यहाँ से इसको PDF में save भी कर सकते हैं, view application पर click करके आप अपनी application भी देख सकते हैं, कि आपने क्या-क्या fill किया है, इसके बाद आप यहाँ go to dashboard पर click करेंगे, यहाँ पर registration चूज करेंगे और search पर click करेंगे, तो आपने जो भी registration किया है, वो आप यहाँ देख सकते हैं, और यहाँ पर आप इसका status भी देख सकते हैं, application process में है, जैसे आपकी application approve हो जाएगी, तो आपका license number यहाँ show होगा, और issue date यहाँ पर आजाएगी, और कब से कब तक valid रहेगा, यह यहाँ पर आ click करेंगे, तब भी आपके सामने status आजाएगा, इसमें आप देख सकते हैं, application online submit हो चुकी है,